Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Sahosoft Solutions पर। और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा Angular 15 का full tutorial सीरीज।
दोस्तों आज आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं जिसका नाम है एनजी टेम्पलेट। आपने बहुत जगह देखा होगा कोडिंग में, अगर किसी का कोड देखते हैं तो एनजी टेम्पलेट यूज किया हुआ देखते होंगे, और ये हर जगह प्रोजेक्ट में यूज भी होता है। और क्यों यूज होता है, क्यों Angular में एनजी टेम्पलेट आया, इस सारे चीज़ों को हम किस किस तरीके से यूज करते हैं विथ प्रैक्टिकल हम देखेंगे इस वीडियो Tutorial में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत जगह इंटरव्यू में पूछे जाते हैं और प्रोजेक्ट में भी यूज होता है, राइट। तो इसको आप बहुत ही केयरफुली एंड तक देखिए, क्योंकि इसमें हम दो तीन तरीके से एग्जांपल करके दिखाएंगे। सिंपल एनजी टेम्पलेट कैसे यूज करते हैं, एनजी इफ के साथ कैसे यूज करते हैं, एनजी फॉर के साथ कैसे यूज करते हैं और स्विच के साथ कैसे यूज करते हैं। इन सारे चीज़ों को हम स्टेप बाय स्टेप कोड करके प्रैक्टिकल करते के देखेंगे इस वीडियो Tutorial में दोस्तों। और इसमें जो एनजी टेम्पलेट के साथ एनजी if, NG for का जो कोडिंग पैटर्न भी है कैसे चेंज हो जाता है, क्यों चेंज होता है, क्या कंसेप्ट होता है, इन सारे चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो Tutorial में। तो दोस्तों इस वीडियो का आप अंत तक केयरफुली देखें, हो सके तो आप नोट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो Tutorial को स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकॉन क्लिक कर लें, ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब ऐप और ईमेल में मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को। तो दोस्तों ng template is an Angular element for rendering HTML, right? It is never displayed directly. It can be displayed using a structural directive that we can use all the time, like ngIf, ngFor and ng switch. दोस्तों कहने का मतलब है कि ng template एक HTML को रेंडर करने का एलिमेंट होता है, ये डिस्प्ले नहीं होता, कभी भी हमारे स्क्रीन पर डिस्प्ले नहीं होता है, राइट। इसको हम तभी डिस्प्ले कराते हैं, इसके अंदर के कंटेंट को हम डिस्प्ले करा सकते हैं, वो भी किसी कंडीशन पर। या तो आप ng if use कर लें या ng for कर लें या फिर ng switch कर लें, तभी इसके अंदर के कंटेंट को हम डिस्प्ले करा लेते हैं। और ये हमारे डॉम में कहीं भी इफेक्ट नहीं डालता है, राइट। मीन्स कि दोस्तों जैसे ही हमारा ng टेम्पलेट रेंडर करता है, उससे पहले ही हमारे ng टेम्पलेट को क्या करता है, ये कमेंट सेक्शन में डाल देता है, राइट। जैसे मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि जैसे ही हमारा कंपाइल होता है कोड, तो ng टेम्पलेट को अगर आप वो इंस्पेक्ट करके देखेंगे Angular के अंदर, तो वहां पर कमेंटेड दिखेगा, इसका कोड कहीं भी आपको दिखेगा नहीं। जैसे कि मान लो दोस्तों कि आप डिव लेते हैं, तो डिव के अंदर कोई भी डेटा रखते हैं तो डिव भी बनता है आपके पेज पर, रेंडर होता है तो डॉम में जाकर एक डिव अटैच हो जाता है। डिव पर अगर आपने कोई सीएसएस या कुछ भी लगा रखा है तो डिव का भी वर्क सीएसएस अप्लाई हो जाएगा, उस पर काम करना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर हम एनजी टेम्पलेट के अंदर किसी कंटेंट को रख रखे हैं और किसी कंडीशन पर उसको हम डिस्प्ले करा रहे हैं, पहली बात अगर कोई कंडीशन नहीं लगाए हैं तो उसके अंदर कोई भी कंटेंट है या एनजी टेम्पलेट जो बनता है हमारा टैग, वो कमेंटेड रहेगा। मैं आपको दिखाऊंगा प्रैक्टिकल करके, वो कमेंटेड रहेगा, वो आपके वेब पेज पर या डॉम में कोई इफेक्ट नहीं डालेगा, राइट। बट जैसे ही हम एनजी इफ या एनजी फॉर के साथ उसको हम डिस्प्ले कराते हैं किसी कंडीशन पर, तो क्या होता है कि ये टेम्पलेट कमेंटेड रहेगा, उसके अंदर के कंटेंट केवल डिस्प्ले होंगे आपके ब्राउजर पर। मीन्स कि विदाउट टैग, मीन्स कि अगर आप चाहते हैं ऐसा सिनेरियो बनता है कि आपके वेब पेज पर कोई कंटेंट हमें दिखाना है बट उसके साथ इंटरनल जो सीएसएस है वही अप्लाई हो, इसके एनजी टेम्पलेट का कोई सीएसएस अप्लाई ना हो, तो इस तरीके का कंडीशन हम यूज करते हैं, राइट। कोई मैसेज शो कराना हुआ या कोई कंटेंट शो कराना हुआ कि जो कि एक्सटर्नल जो एलिमेंट है उसके साथ अप्लाई हो जाए, वही होता है इसमें। अगर डिव ले लेते हैं, डिव में शो कराते हैं, जैसे मान लो दोस्तों कि हमने डिव पर एनजी इफ या एनजी फॉर लगा लिया, तो उसके अंदर जो कंटेंट हम डिस्प्ले कराएंगे तो डिव भी डिस्प्ले होगा और का डिव भी आपके डॉम में डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल जो होता है उसमें आपके अटैच हो जाएगा, और उस पर अगर आपने कोई सीएसएस बना रखा है डिव के लिए तो वो अप्लाई हो जाएगा। बट एनजी टेम्पलेट में ऐसा नहीं होता है। यही एक फीचर इसका अच्छा सा है। वही कहने का मतलब कि if you put some HTML inside of the ng template tag, it is not only won't be on the screen but it won't be in the DOM either. Means कि ना ही आपके स्क्रीन पे होता है ना ही डॉम पे होता है। Angular will replace the ng template tag and its contents with a comment. Means कि ये आपके कंटेंट और ng template tag को भी कमेंट सेक्शन में चेंज कर देता है, ये डिस्प्ले नहीं कराता है। ये तभी डिस्प्ले होता है with the structural directive, means कि ng if, ng for या ng switch के साथ ही इसको आप डिस्प्ले करा सकते हैं, बट इसके कंटेंट को आप डिस्प्ले कराएंगे। A render ng template does not itself get turned into a DOM element, only the content are rendered to the DOM. वही मैंने जो बताया कि ये ng template अगर रेंडर भी होता है तो ng template DOM में ऐड नहीं होता है, उसके कंटेंट ही डॉम में ऐड होते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही समझने वाली बात है कि हम यही तो इसका मेन फीचर है, इसका कंसेप्ट है कि हम इसको कहीं भी एज ए केवल कंटेंट हम दिखा लेते हैं, वो भी कंडीशन पर लगा लेते हैं। आपको कहीं किसी भी एच पर अगर कोई कंडीशन लगाना हो तो किसी न किसी एलिमेंट के साथ रखेंगे। अगर कंडीशन ट्रू होता है तो एलिमेंट भी आ जाता है। बट यही एक ऐसा टैग है दोस्तों कि किसी कंडीशन पर उसके कंटेंट को तो डिस्प्ले करा लेते हैं, बट इस टैग को रेंडर नहीं करते, ना ही ये टैग आपके डॉम में अटैच होता है। बहुत ही अच्छा फीचर है ये एंगुलर का, राइट। तो वही एक एक पॉइंट मैं आपको इसमें बता रहा हूँ और इसके एक एक पॉइंट को भी मैं प्रैक्टिकल करके देखूंगा, दिखाऊंगा आपको कोड में, तो इसलिए आप इसको स्टेप बाय स्टेप अच्छे से देखें। और ये जो पॉइंट में आप, आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहा है इसको आप नोट भी कर सकते हैं, यही चीज आपसे पूछे भी जाते हैं इंटरव्यू में, राइट। मीन्स कि ng template is a virtual element and its contents are display only when needed. Means कि बेस्ड ऑन कंडीशन, मीन्स कि एनजी टेम्पलेट एक वर्चुअल एलिमेंट है। वर्चुअल मतलब दोस्तों कि ये फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करता, केवल इसके कंटेंट डिस्प्ले होते हैं, वो भी कब, बेस्ड ऑन कंडीशन। आपका कंडीशन ट्रू होगा तब आप इसके कंटेंट को आप अपने मर्जी से डिस्प्ले करा सकते हैं। मीन्स कि आप C S T S file से जब उसको ट्रू करेंगे तब वो उसके कंटेंट डिस्प्ले होंगे, ये डॉम में ऐड नहीं होगा। और नहीं तो अगर ट्रू नहीं होता, फॉल्स होता है, तो आपके वेब पेज पर पड़ा रहेगा विद कमेंटेड सेक्शन। और आपको पता ही है कि आपके कोई भी कोड अगर कमेंट सेक्शन के अंदर है तो आपके वेब पेज पर कोई इफेक्ट नहीं डालता है, राइट। तो ये इसका बहुत ही अच्छा फीचर्स है, right. NG template should be use along with the structural directive like ng if, ng for और ng switch, राइट। या फिर आप अपना कस्टम स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव बनाते हैं तो उसमें पर ही अप्लाई हो जाता है, मीन्स कि ये कंडीशन पर ही चलता है, right. NG template never mean to be use like other HTML element. वही मैंने जो बताया दोस्तों कि एनजी टेम्पलेट कभी भी आप अदर एचटीएमएल एलिमेंट के टाइप से इसको यूज नहीं कर सकते हैं। जैसे जो टैग होता है आपका एचटीएमएल का, बीआर का, बोल्ड करने का, अंडरलाइन करने का, उस तरीके से आपको इसको यूज नहीं कर सकते। या टेबल हुआ, यूएल हुआ, एलआई हुआ, उस तरीके से आप इसको यूज नहीं करेंगे। इसको जब भी यूज करना होगा आपको किसी ना किसी कंडीशनल स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव के साथ ही इसको यूज करेंगे, राइट। और एक चीज और दोस्तों मैं बताऊं, मीन्स कि दोस्तों when we use a structural directive in Angular we will add a prefix strict. Means कि आप जब भी दोस्तों देखते हैं कि ng if या ng for या ng switch हम ये सब यूज करते हैं तो आपको वहाँ पर स्टार लगाते हैं, जिससे हम स्ट्रिक्ट बोलते हैं, स्टार लगाते हैं। तो ये जो स्टार होता है दोस्तों शॉर्ट हैंड नोटेशन होता है ng टेम्पलेट का ही। इसीलिए जब मैं आपको ng टेम्पलेट यूज करके दिखाऊंगा तो आप वहां पर देखेंगे जब मैं ng टेम्पलेट के अंदर ng if, ng for, ng switch use करूंगा तो वहां पर मैं स्टार नहीं लगाऊंगा, राइट। क्योंकि एंगुलर में एनजी टेम्पलेट का ही शॉर्ट हैंड नोटेशन होता है स्ट्रिक्ट, इसलिए जब हम एनजी टेम्पलेट ही डायरेक्टली यूज करते हैं तो यहाँ पर स्टार लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसे भी दोस्तों जब हम NG if, NG for, NG switch लगाते हैं स्टार के साथ, तो Angular को हम यही बोलते हैं कि हम स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव यूज कर रहे हैं। तो इसलिए क्या करता है दोस्तों, Angular इसको कन्वर्ट कर देता है एनजी टेम्पलेट में। जैसे ही आप स्टार लगाएंगे तो Angular क्या करेगा, डायरेक्टली उसको एनजी टेम्पलेट में कन्वर्ट कर देता है। और यहाँ पर तो हम डायरेक्टली एनजी टेम्पलेट ही यूज कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर स्टार नहीं लगाते। ये भी क्वेश्चन आपसे अक्सर पूछे जाएंगे Interview में, अगर आप एज ए एक्सपीरियंस जाते हैं कहीं Interview देने तो, कि हम एनजी इफ में टेम्पलेट में एनजी स्टार, एनजी इफ के साथ स्टार क्यों नहीं लगाते एनजी टेम्पलेट में। तो आप वहां पर बोलेंगे कि ये क्या होता है कि शॉर्ट हैंड नोटेशन होता है एनजी टेम्पलेट का। तो दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि कभी-कभी अक्सर हम ऐसा गलती कर देते हैं एज ए डेवलपर कि कहीं से हम गूगल से या कहीं से कोड कॉपी करके एनजी if का, एनजी फॉर का, एनजी स्विच का एनजी टेम्पलेट के अंदर डायरेक्टली डाल देते हैं और हमारा कोड चलता नहीं है और उसमें हम बहुत ही कोशिश करते रह जाते हैं। तो वहां पर क्यों नहीं चलता है, क्योंकि वहां पर हम स्टार भी कॉपी करके लगा देते हैं। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके माइंड में हमेशा ये सेट हो जाएगा कि एनजी टेम्पलेट के अंदर हम स्टार नहीं लगाते हैं, राइट। दोस्तों अगली बात यह है कि NG template is not exactly true web element. ये कोई ट्रू वेब एलिमेंट नहीं है। जैसे ही हमारा कोड कंपाइल होता है, you will see not NG template in HTML DOM. Means कि हम कभी भी जब भी हमारा कोड कंपाइल होता है तो कभी भी हम एनजी टेम्पलेट को एचटीएमएल डॉम में नहीं देख सकते हैं, राइट। दोस्तों अब आगे हम इसको क्या देखते हैं कि हम किस किस तरीके से एग्जाम्पल करके इस वीडियो Tutorial में देखेंगे। पहले तो हम simple NG template in Angular, Angular में एनजी टेम्पलेट का एग्जांपल करके छोटा सा देखेंगे कैसे हम एनजी टेम्पलेट के अंदर कुछ कोई भी डेटा डालते हैं तो कमेंटेड सेक्शन में दिखता है। ये हमेशा कमेंटेड रहेगा, वो आपके डॉम में ना ही ऐड होगा ना ही आपके स्क्रीन पर ऐड होगा। तो बात आती है कि हम इसको ऐड करने की जरूरत क्या है, तो उसी को हम अगले एग्जाम्पल में देखेंगे दोस्तों कि एनजी टेम्पलेट में हम एनजी का एग्जाम्पल करके देखेंगे कि मीन्स कि हम ऐड तो कर सकते हैं बट उसको डिस्प्ले हम कराएंगे एज ए कंडीशन। तो सोचो दोस्तों हमें किसने कितना बेनिफिट होने वाला है कि हम एनजी टेम्पलेट के अंदर कोई डेटा दिखा भी लेते हैं, वो भी कंडीशन भी लगा लेते हैं और वो हमारे डोम में ऐड भी नहीं होता। मीन्स कि हमारे उस कंटेंट के एक्सटर्नल जो एलिमेंट है वही सारे इस पर भी अप्लाई होते हैं, राइट। अगला होगा दोस्तों कि एनजी टेम्पलेट में एनजी फॉर का एग्जांपल कैसे करते हैं, और उसके बाद दोस्तों देखेंगे कि हम एनजी स्विच का एग्जांपल कैसे करते हैं एनजी टेम्पलेट में। तो दोस्तों एक एक करके चलिए हम प्रोजेक्ट में देखते हैं कि कैसे इसका एग्जांपल करते हैं और क्या इफेक्ट होता है हमारे डोम में और हमारे वेब पेज पर, राइट। तो ये है प्रोजेक्ट। सबसे पहले हम एग्जांपल करेंगे कि एनजी टेम्पलेट को हम simple normal NG template use करके देखते हैं और एक साथ में हम एक डिव भी ले लेते हैं ताकि आपको डिफरेंस पता चलेगा कि डिव के अंदर का जो डेटा शो होता है तो उसके साथ डिव एलिमेंट भी डोम में ऐड हो जाता है, राइट। इसमें हम सिंपली लिख लेते हैं डिव, डिव सेक्शन या कुछ भी आप अपने मर्जी से, ताकि नोटेशन के लिए दे रहा हूं कि आपको पता चले कि इसमें क्या दिख रहा है, राइट। और एक हम यहाँ पर नीचे लेते हैं NG template, right, NG template कर लेते हैं, राइट। और इसके अंदर भी हम कुछ रख लेते हैं। इसके अंदर हम लिख लिया मान लो दोस्तों एनजी टेम्पलेट सेक्शन या कुछ भी आप लिख लीजिए ताकि पता चले, राइट। अब अगर इसको मैं रन कराता हूं, सर्वर एक्टिवेट होता है तो हम ब्राउजर में देखेंगे दोस्तों कि आपको पहले बता दूं कि डिव के अंदर ये डिव सेक्शन दिखेगा और डिव ये एलिमेंट भी आपके डॉम में ऐड हुआ दिखेगा, बट ये एनजी टेम्पलेट के अंदर ना तो इसका कंटेंट दिखेगा आपको और ना ही एनजी टेम्पलेट दिखेगा, दोनों कमेंटेड रहेंगे, राइट। अब इसके लिए अगले एग्जांपल में मैं दिखाऊंगा आपको, अभी इसको पहले रन करा के दिखा लेते हैं, उसके बाद मैं फिर और दिखाऊंगा कि इसमें हम जब कंडीशन लगाएंगे तो कैसे इसके डेटा दिखता है, बट इसका ये जो एलिमेंट है, ये टैग है, हमारे डॉम में ऐड नहीं होगा, राइट। तो चलिए ब्राउजर में देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डीप सेक्शन आपका दिख रहा है, जैसा कि मैंने आपको अभी पहले बताया, राइट। तो इसको देखने के लिए पहले हम इंस्पेक्ट करते हैं, आपको दिखाते हैं हम डॉम में कि आपका यहाँ पर देखिए बॉडी के अंदर जाएंगे और ऐप रूट के अंदर जाएंगे, आप देखिए ये डिव आपका ऐड हो चुका है और डिव सेक्शन आ गया, बट उसके नीचे जस्ट नीचे आप देख रहे हैं कमेंटेड सेक्शन में आपका दिख रहा है, यहाँ पर कोई ना डेटा दिख रहा है ना टैग दिख रहा है। यहीं पर है आपका एनजी टेम्पलेट, मीन्स कि आपके ना स्क्रीन पर दिख रहा है और ना ही आपके डॉम सेक्शन में दिख रहा है, कहीं भी ये ऐड नहीं होता, राइट। यही इसका मेन फीचर है। तो चलिए अब अगला एग्जांपल करके दिखाता हूं कैसे इसके कंटेंट को हम डिस्प्ले कराते हैं as a condition with structural directive, right. तो चलिए देखते हैं इसमें, यहाँ पर दूसरा इसको हम हटा देते हैं पहले और दूसरा कोड लिखते हैं जिसमें हम कंडीशन लगाएंगे, राइट। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे कि एक डिव ले लेते हैं ताकि फिर वही डिफरेंस आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर डिव ले लिया हमने, राइट, और इसमें हमने ले लिया कि अब इसमें जो दिखाने वाले वही लिख लेते हैं, div with ng if, right, ng if लिख लिया। और एक हम अब लेंगे क्या, नीचे टेम्पलेट लेंगे, या फिर पहले डिव में ही मैं एनजी इफ लगा लेता हूँ, उसके बाद एनजी टेम्पलेट में लगा लूंगा, राइट। तो इसके लिए हम अगर हमको हेडर ही दिखाना है तो इसको हम ले सकते हैं, यहाँ पर एच थ्री ले लेते हैं, राइट, और यहाँ पर हम ले लेते हैं कि div with ng if, right. और यहाँ पर हम नीचे क्या करेंगे, अब डिव लेंगे और इस डिव में हम ng if लगा लेंगे। यहाँ पर आप जैसा दोस्तों मैं बताया था कि ng if के लिए स्टार लगाते हैं जब हम किसी नॉर्मल एलिमेंट के साथ यूज करते हैं, राइट। वही जब मैं ng template में ng if use करूंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा वहां पर मैं स्टार नहीं लगाऊंगा, क्योंकि यही इसी का शॉर्ट हैंड नोटेशन होता है ng template का ही, राइट। तो यहाँ पर हमने क्या लगाया, यहाँ पर लगा लिया, इसके बाद यहाँ पर हम लिख लिया डिस्प्ले, राइट। अब इसके अंदर हम जो डेटा लिखेंगे वो डिस्प्ले होगा कब, जब हमारे डिस्प्ले का कंडीशन ट्रू रहेगा। यहाँ पर हम लिख लेते हैं डिव ng if, right. अब एक दूसरा बनाते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक हेडिंग बना लेते हैं, एच थ्री में लिख लेते हैं कि ng template with ng if, right. और यहाँ पर हम टेम्पलेट यूज करेंगे, राइट। यहाँ पर लेंगे ng template, राइट, और इसको हम क्लोज कर देंगे। और इसके अंदर अब हम इसके अंदर कंडीशन लगाना है दोस्तों, तो यहाँ पर हमें इसका सिंटेक्स चेंज हो जाता है। हम इसको ब्रैकेट के अंदर रखते हैं ng if को, राइट। मीन्स कि यहाँ पर हम कोई स्टार नहीं लगाते और यहाँ पर इक्वल टू जो हमारा कंडीशन के जो वेरिएबल होता है रख लेंगे, राइट। अब इसके अंदर जो डेटा हमें शो करना है, जो कंटेंट रखना है, हम लिख सकते हैं ng if display, right, या फिर यहाँ पर विद लिख सकते हैं आप, विद ng template, ताकि जब डिस्प्ले हो तो आपको समझ में आए कि कौन सा डिस्प्ले हो रहा है, राइट। तो ये हुआ आपका। अब इसको रन करा कर दिखाता हूं मैं। अभी तो हमारा कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं है, क्योंकि अभी हमने डिस्प्ले पर यहाँ पर कोई कंडीशन नहीं लगा रखा है टीएस फाइल में, राइट। यहाँ पर देखिए कुछ नहीं लगा रखा, तो सिंपली क्या होगा कि दोनों में से किसी का डेटा दिखेगा नहीं, राइट। तो चलिए ब्राउजर में देखते हैं। देखिए बस जो हमने एच थ्री टैग के अंदर डाल रखा है वही दिख रहा है हमारा। और यहाँ पर आप ऐप रूट के अंदर अंदर जाते हैं तो ये भी कमेंटेड है और ये भी कमेंटेड है, राइट, क्योंकि इसका कोई कंडीशन ट्रू नहीं है। डीप भी कमेंटेड और एनजी टेम्पलेट भी कमेंटेड। अगर जैसे ही दोस्तों हम इसको डिस्प्ले को यहाँ पर हम ट्रू कर देंगे, राइट, यहाँ पर दोस्तों मान लो हमने डिस्प्ले लिया और इसमें हमने ट्रू पास कर दिया, राइट। तो ये हमारा कंडीशन क्या हो गया, ट्रू। तो अब हमारा वेरिएबल में आप यहाँ पर देखेंगे जब पास हो गया तो दोनों का डेटा यहाँ पर दिख गया, इसका एच थ्री का टैग, एच थ्री का टैग, और यहाँ इसका भी कंटेंट आ गया, इसका भी कंटेंट आ गया। लेकिन डिफरेंस क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर बॉडी में जाएंगे, ऐपरूट के अंदर जाएंगे, आप यहाँ पर देखिए जब डिव, ये डिव एनजी इफ डिस्प्ले हो रहा है तो इसके साथ ये डिव भी आ गया है, डिव जो टैग आ गया है, राइट। बट जैसे ही एनजी टेम्पलेट के अंदर का कंटेंट डिस्प्ले हुआ यहाँ पर देखिए, तो इसके बाहर में कोई भी एनजी टेम्पलेट का टैग नहीं आया है, राइट। मीन्स कि विदाउट टैग, टैग ना कभी डोम में ऐड होगा नहीं आपके स्क्रीन पर आएगा। बट वही चीज अगर हम किसी डिव या किसी अदर टैग के अंदर डालते हैं तो वो भी हमारे डोम में ऐड हो जाता है और जो हम सीएसएस लगा के रखे हैं तो उस पर अप्लाई हो जाता है। बट इसमें एनजी टेम्पलेट के अंदर जो भी कंटेंट रखते हैं तो केवल कंटेंट डिस्प्ले होता है, उसका टैग जो होता है वो हमारे डोम में ऐड नहीं होता। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्लियर एग्जांपल दिख रहा है यहाँ पर कि आपका एनजी टेम्पलेट का टैग यहाँ पर नहीं है, बट आपका डिव का टैग आपका यहाँ पर दिख रहा है, राइट। तो ये एक बहुत ही मेजर एग्जाम्पल होता है इसका एनजी टेम्पलेट का, राइट। तो चलिए जब हम एनजी इफ की बात कर रहे हैं तो हम एनजी इफ के साथ इल्स का भी एक चेक कर लेते हैं, या फिर उसके बाद एनजी इफ देन इल्स का भी चेक कर लेंगे। एक एक करके प्रैक्टिकल करके आपको दिखाते चलता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ कि इसको कमेंट कर लेता हूँ ताकि किसी को नीड हो इस वीडियो के कोड का तो हम कोड भी भेज देंगे तो आपको सारा कोड आपको मिल जाएगा। तो इसलिए मैं इसको कमेंट करता हूँ कंट्रोल के सी, और नीचे दूसरा एग्जाम्पल करके देखते हैं, राइट। तो उसके लिए दोस्तों फिर क्या करेंगे, तो इसमें हम इल्स लगाना है तो इसको क्या करते हैं, इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर ताकि हमारा टाइम बचेगा। इसमें क्या करेंगे, अब यहाँ पर लिख लेंगे with else N G if else, ताकि आपको पता चले, राइट। और यहाँ पर दोस्तों हम एक लगाएंगे इल्स का। तो इसके लिए क्या होता है दोस्तों कि हम यहाँ पर सेमीकोलन लिखते लगाते हैं और यहाँ पर लिखते हैं इल्स, और यहाँ पर एक हम कोई वेरिएबल टाइप जैसे रेफरेंस वेरिएबल होता है उस तरीके से एक वेरिएबल देते हैं इल्स ब्लॉक, और यही हम पास कर देंगे यहाँ पर टेम्पलेट में, राइट। तो उसके लिए क्या कहते हैं, यहाँ पर भी हम एक नोटेशन दे देता हूँ इल्स के लिए, राइट। और यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, टेम्पलेट के अंदर हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर एनजी इफ ना लगाकर हम एक वेरिएबल दे देंगे, राइट। इसको हमने डिलीट किया और इसी वेरिएबल को हम हैश के साथ कॉपी करेंगे और हैश के साथ यहाँ पर लगा देंगे। तो इसी को बोलते हैं रेफरेंस वेरिएबल। आपने अगर मेरा वीडियो देखा होगा तो हमने बता रखा है पहले भी। और यहाँ पर हम एक डिव लगा लेते हैं, या ऐसे भी आप दिखा सकते हैं, मैं डिव में आपको दिखाता हूँ।
राइट। अब इसको देखेंगे आप तो इल्स के साथ ये वर्क करेगा, राइट। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा रन कर चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉडी के अंदर ऐप रूट के अंदर ये हमारा जो है डिव सेक्शन का ये जो हमारा एच थ्री है ये बाइंड हो रहा है और डिव के अंदर डिव एन जी ये बाइंड हो रहा है, राइट। बट इसके अंदर हमारा ये कमेंटेड है, राइट। मीन्स कि हमारा ये पहला वाला सेक्शन ट्रू हो रहा है इसलिए डिव दिखा दिया, आप यहाँ पर देख रहे हैं डिव दिख रहा है और इसके अंदर कंडीशन फॉल्स हो रहा है और रेफरेंस वेरिएबल में फॉल्स हो जा रहा है, तो ये हमारा पूरा एनजी टेम्पलेट जो कि उसके अंदर हमने डिव भी लगा रखा है उसको भी इसने कमेंटेड कर दिया। आप देख रहे हैं इसलिए मैंने डिव लगाया था, इसको भी इसने कमेंटेड कर दिया। मीन्स कि इसके अंदर जो भी कंटेंट होगा वो फॉल्स हो जाएगा। जैसे ही हमारा इस ब्लॉक ये डिस्प्ले को हम जैसे ही हम यहाँ फॉल्स कर देंगे तो ये हमारा डेटा दिखेगा, डिव भी दिख जाएगा। चलिए मैं इसको भी एक बार फॉल्स करा के दिखाता हूँ। यहाँ पर फॉल्स, राइट, इसको सेव किया हमने, यहाँ पर जाएंगे, देखिए यहाँ पर हमारा दिखेगा, यहाँ पर ng template with ng if, means कि आप देख रहे हैं कि ng if display with ng template दिखा दिया, राइट। मीन्स कि ये क्या कर रहा है दोस्तों कि ये हमारा टेम्पलेट के जो अंदर का, देखिए यहाँ पर टेम्पलेट अभी जो एनजी टेम्पलेट अभी भी कमेंटेड है, लेकिन उसके अंदर के जो कंटेंट है रेफरेंस वेरिएबल के साथ यहाँ पर आके बाइंड हो गया। यही चीज हमने कहाँ लिख रखा है दोस्तों, यहाँ पर इसके अंदर ng if display with ng template, means कि इस रेफरेंस वेरिएबल पर यहाँ पर इसका ये कंडीशन ट्रू हुआ तो ये दिखाएगा, नहीं तो इस ब्लॉक वाला डेटा यहाँ पर शो करा देगा, राइट। तो इसका डेटा तो दिखा दिया, राइट, बट इसके अंदर जो ये टैग लगा हुआ है ये टैग नहीं दिखाएगा। ये टैग कभी भी आपके डोम में ऐड नहीं होगा, ना ही आपके व्यू पेज पर ऐड होगा। तो ये होता है दोस्तों कि div with ng if else, right. उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं एनजी फॉर का एग्जाम्पल, राइट। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसको हम कमेंट कर लेते हैं केसी, राइट। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले क्या करते हैं कि app dot component dot T S file में हम एक डेटा बना लेते हैं जिसको हम एक कॉपी पेस्ट कर लेते हैं यहाँ पर, राइट, ताकि हमें टाइम बचे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा खिंच जाएगा। इसके बाद हमें एनजी स्विच का भी वीडियो दिखाना है, एग्जाम्पल दिखाना है। तो क्या करेगा करूंगा कि मैं आपको सारा कोड किया हुआ आपको समझा देता हूं अच्छे से कैसे इसका वर्क होता है, राइट। आपको इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि एनजी टेम्पलेट का कंसेप्ट क्या होता है, हम यूज क्यों करते हैं और कहाँ पर यूज करते हैं, स्ट्रिक्ट क्यों नहीं लगाते, इन सारे यही सारा कंसेप्ट है। बट इसको यूज कैसे करते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ, राइट। तो ये हमने डेटा बनाया है, तो आपको नॉर्मल आपको पता ही है कि बुक वेरिएबल में हमने एरे टाइप कर लेकर उसमें डेटा डाल दिया, राइट। उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, हम जाएंगे एच टी एम एल पेज पर और यहाँ पर हम इसको रख लेंगे फॉर का, मीन्स कि हमने एक डिव में भी यहाँ पर हमने डिव लगा रखा है, थ्री टैग लगा रखा है और डीप में हमने एनजी फॉर लगा रखा है, राइट। और यहाँ पर हम डेटा बाइंड कर रहे हैं बुक का नेम। और वही सेम चीज दोस्तों हम क्या कर रहे हैं एनजी टेम्पलेट में, बट यहाँ पर आप देखिए हमने स्टार नहीं लगा रखा है और ये जो इसका पैटर्न हो गया कोडिंग का ये चेंज हो गया, इसको आप नोट कर सकते हैं, राइट। मीन्स कि हम यहाँ पर लेट बुक ऑफ बुक्स किया हमने और let I equal to index कर दिया, बट यहाँ पर NG for let dash book किया और एनजी फॉर ऑफ करके बुक्स को हमने डाल दिया इसमें और let I equal to index कर दिया। ये होता है थोड़ा सा सिंटेक्स चेंज हो जाता है आपके एनजी टेम्पलेट में, राइट। तो इसको आप नोट कर सकते हैं, जब भी आप यूज करें तो इस तरीके से करेंगे, नहीं तो अगर आप कॉपी पेस्ट करते हैं कहीं से तो आपका वो कोड चलेगा नहीं, राइट। तो इसको जब आप रन करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका इफेक्ट क्या होता है। देखिए इसको भी अब इसने बाइंड कर दिया इस तरीके से, जो आपका हमारा एनजी फॉर डीप में बाइंड हुआ है और ये हमारा टेम्पलेट में है। इसका इफेक्ट यहाँ पर दिखेगा कि क्या अंतर है इसमें, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एक एक डिव के अंदर ये बाइंड कर रहा है, मीन्स कि एक एक एलिमेंट भी आपके टैग भी आपके डॉम में ऐड हो रहा है। बट वही चीज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ना कोई डिव है ना कुछ, बस हमने पी के अंदर बाइंड कर रखा है, तो डायरेक्टली ये हमारा सारा data as it is bind हो गया और यहाँ पर हमारा कोई एनजी टेम्पलेट का टैग भी हमारे डॉम में ऐड नहीं हो रहा है, सिंपल, राइट। तो ये होता है दोस्तों एनजी फॉर को हम कैसे यूज करते हैं एनजी टेम्पलेट में, राइट। अगला होता है दोस्तों हमारा एनजी स्विच को कैसे यूज करते हैं, वो भी चलिए देखते हैं हम। उसके लिए दोस्तों हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पर एक इसको भी कमेंट कर लेते हैं, राइट, कंट्रोल के सी, इसको हमने कमेंट कर लिया और उसके बाद यहाँ पर हम नीचे क्या करेंगे एनजी स्विच के लिए कोड रखेंगे, राइट। और यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों कि हम एनजी स्विच का कोड रख लेंगे, राइट। तो इसमें दोस्तों क्या है कि आप देख सकते हैं हमने बस यहाँ पर कॉपी पेस्ट किया एनजी स्विच का। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एनजी स्विच के अंदर जो कि नॉर्मल हमने डीप में जो नॉर्मल आपका सिंटेक्स होता है कि एनजी स्विच और उसके अंदर हम कोई वेरिएबल रख लेते हैं जिससे हम चेक कराते हैं एनजी स्विच केस में, इसमें स्टार लगा हुआ रहता है, राइट। और जहां पर मैच करता है उसका डेटा शो कराता है। मीन्स कि दोस्तों यहाँ पर हमने स्टार लगा रखा है, मीन्स कि हमें इसको नॉर्मली यूज कर रहे हैं जहां पर एनजी स्विच यूज करते हैं एंगुलर में, राइट। डिव में हमने लगा रखा है और स्टार लगा रखा है एनजी स्विच केस के अंदर, राइट। ये जावास्क्रिप्ट लगा रखा है स्विच के अंदर, जावास्क्रिप्ट जहां मैच करेगा जावास्क्रिप्ट कोर्स यहाँ पर डिस्प्ले कर। और दोस्तों जैसे ही हम एनजी टेम्पलेट के साथ यूज करते हैं तो आप देख सकते हैं कि एनजी स्विच को हमने क्या लगा रखा है, ब्रैकेट के अंदर लगा रखा है, राइट। और इसके अंदर हमने टाइप स्क्रिप्ट को रख लिया, मीन्स कि इसका जो स्विच है टाइप स्क्रिप्ट पर चेक करेगा। और हमने एनजी स्विच केस को भी हमने इस ब्रैकेट के अंदर रखा है और उसके अंदर जैसे ही जहां पर चेक करेगा, यहाँ पर जिसका मैच करेगा वेरिएबल, ये जो टाइप स्क्रिप्ट हम लगा रखा है इसका टाइप मैच किया या टाइप स्क्रिप्ट कोर्स को डिस्प्ले कर देगा। मींस कि ये हुआ है आपका नॉर्मल डिव के साथ और ये हमारा एनजी टेम्पलेट के साथ हुआ, राइट। इसको हम रन जब कराएंगे दोस्तों तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि जावास्क्रिप्ट जो मैच किया था वो दिखा रहा है और ये टाइप स्क्रिप्ट। और जो देखा दिखने वाली बात है दोस्तों, यहाँ पर ऐप रूट के अंदर जाएंगे तो यहाँ डिव के अंदर यहाँ पर देख लीजिए NG template NG switch div, div वाला है, इसके डिव के अंदर जाएंगे तो ये डेटा आपको इस तरीके से कमेंटेड है और जिसका डेटा मैच करेगा वहां पर आपको एनजी टेम्पलेट के साथ यहाँ पर आप देखिए नीचे जाएंगे यहाँ पर, राइट, और यहाँ पर टाइप स्क्रिप्ट डेटा शो कर रहा है जिसका मैच किया, राइट। उसी तरीके से इसमें जो जावा स्क्रिप्ट का जो मैच करेगा दोस्तों उसका डेटा दिखेगा यहाँ पर जावा स्क्रिप्ट का, राइट। और यहाँ पर कहीं भी आप नहीं देख पाएंगे कि एनजी टेम्पलेट भी आपका ऐड हुआ हो आपके इसमें डोम में, राइट। तो ये होता है दोस्तों कि एनजी टेम्पलेट। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि एनजी टेम्पलेट होता क्या है, इसका कंसेप्ट क्या होता है, इसको कैसे यूज करते हैं। हमने अलग-अलग तरीके से एग्जांपल करके भी देखा इस वीडियो Tutorial में। फिर भी आपके mind में कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें, हम सारा कमेंट पढ़ते हैं, या फिर हम हमें आप ईमेल कर सकते हैं, और या फिर उसके बाद कोई suggestion हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि हम उस suggestion को अगले वीडियो में फॉलो कर सकें, राइट। तो दोस्तों अगले वीडियो में मिलेंगे हम एनजी कंटेनर के साथ, तो वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। इसके।
तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और लोगों में शेयर करिए ताकि सबको देखने को मिले, जिससे कि हमारा मनोबल और भी बढ़ता है और हम नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।